आज सुबह जब मैं जगा, ओ आज सुबह जब मैं जगा, ओ तेरी कसम ऐसा लगा कि तूने मुझे याद किया है, कि तूने मेरा नाम लिया है, कि तूने मुझे याद किया है, कि तूने मेरा नाम लिया है। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP। तो आइए हम लोग ओड टू ऑटम को, जो कि जॉन कीट्स के द्वारा लिखा गया है, उसके बारे में जो लास्ट स्टेंजा है उसी को हम जानेंगे। देखिए, इससे पहले आपने जाना कि जो सूरज है और जो शरद ऋतु है, दोनों मिलकर क्या कर रहे हैं कि जो आम के पौधे हैं या विभिन्न प्रकार के जो पौधे हैं या फूल हैं, उनमें रस भरने का काम कर रहे हैं और उनको फलों से इस तरीके से लाद देना चाहते हैं ताकि वो नीचे की ओर झुक जाए। आगे देखते हैं लास्ट स्टेंजा में कवि जॉन कीट्स क्या कहते हैं ओड टू ऑटम में, कहते हैं कि where are the songs of spring. देखिएगा, स्प्रिंग का मतलब क्या होता है? स्प्रिंग का मतलब होता है बसंत ऋतु। इसको थोड़ा देख लीजिएगा। कहता है कि where are the songs of spring, वसंत ऋतु की गीत कहाँ है? ए वेयर आर दे, वे कहाँ है? आपको पता है ना कि फरवरी मार्च का जो समय होता है करीब करीब, वह होता है स्प्रिंग सीजन का, बसंत ऋतु का। और सरस्वती पूजा की जो शुरुआत होती है बसंत ऋतु के आगमन पर की जाती है। तो चूंकि वह जो मौसम होता है, पत्तियां जो होती है पौधे अपना गिरा देती है और नए नए सुंदर सुंदर सा उसमें पत्ती आना और शुरू हो जाता है और चारों तरफ हरियाली आ जाती है और कोयल की गूंजों से पूरा वातावरण बेहतरीन हो जाता है। तो कहता है कि कहाँ है आखिर बसंत ऋतु के गीत है कहाँ, वो कहाँ चले गए? Think not of them, thou hast thy music too. कहता है कि न केवल बसंत ऋतु का बल्कि जो ऑटम है, जो शरद ऋतु है, उसके पास भी क्या है, खुद का संगीत है। Think not of them, thou hast thy music too, उनके पास भी खुद का म्यूजिक है। केवल स्प्रिंग के पास ही नहीं होता है, बल्कि पतझड़ के पास शरद ऋतु जो है हमारा, नहीं, ऑटम, उसके पास भी अपना खुद का गीत है। While barred clouds bloom the soft dying day. यहां पे देखिएगा, while barred clouds bloom the soft dying day, कहता है कि सूरज जो है से डूब रहा है, soft dying day. Dying day माने क्या, दिन का अंत हो रहा है। डाइंग माने मरना होता है ऐसे, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, डूबने के सेंस में, और दिन, क्योंकि दिन जब ढल रहा है इसका मतलब है कि सूरज जो है से क्या हो रहा है, अस्त हो रहा है। सूरज डूब रहा होता है और उस समय बादल, देखिए क्लाउड्स माने बादल, बैरड माने होता है बाधित होते हैं, और वो ऐसे खिल रहे होते हैं मानो कि वह क्या कर रहे होते हैं, फूल जैसे खिल रहे होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, यानी कह रहे हैं कि सूरज डूब रहे होते हैं उस समय बादल वे बाधित होते हैं, क्योंकि जब सूरज समाप्त हो रहा है तो बादल को क्या कर रहा है, वो पूरा उजाला समाप्त कर रहा है, तो वो वैसे हो जाते हैं जैसे फूल खिल रहा होता है, जैसे फूल जब ब्लूम करता है उसी तरीके से बादल भी क्या हो रहे हैं, खिल रहे हैं। और वो जो हमारा सूरज है वह डूबते समय, अस्त होते समय पूरा लालिमा बिखेरता है। लालिमा समझ रहे हैं ना, पूरा इस तरीके का दृश्य उत्पन्न करता है लाल रंग के लिए हुए कि चारों तरफ मनमोहक दृश्य बन जाता है। And touch the stubble plains with the rosy blue. Rosy माने गुलाबी रंग का, और ह्यू माने होता है रंग, और रोजी माने गुलाब के जैसा। तो कहता है and touch the stubble plains. Stubble plains माने क्या, मैदान, जो एकदम समतल मैदान है। तो गुलाबी रोजी यानी जब सूरज अस्त हो रहा होता है तो उस समय क्या हो जाता है, गुलाबी रंग जो होते हैं अब पूरे स्टबल प्लेन्स मैदानों को क्या कर रहा होता है, टच कर रहा होता है, छू रहा हो, ऐसा प्रतीत होता है जैसे हमारी जो सूरज से निकलने वाली लालिमा है वह क्या कर रही है, पूरे प्लेन को पूरा क्या कर रही है, लाल रंग से वह छू रही है। Then in a wailful choir the small gnats mourn. Gnats का मतलब होता है कीड़ा मकोड़ा, और कीड़े मकोड़े का जो शोर है वही शब्द जो है शरद ऋतु का संगीत है। ऑटम का क्या है, संगीत है। Among the river shallow worn aloft, यहां तक किसके, नदियों के बीच नहीं, और जो बहुत सारे पहाड़ वहाड़ है उसके बीच, और सिंकिंग एज द लाइट, और लाइट जो प्रकाश उस रूप में डूब रहे हैं, समाप्त हो रहे हैं। एंड विंड लाइफ्स और डाइज, और हवाएं आ रही है और हवाएं जा रही है। एंड फुल ग्राउंड लैम्प्स, देखिए लैम्प्स माने होता है भेड़, फुल ग्राउंड यानी पहाड़ी किनारा का जो मेड़ होता है, पहाड़ का किनारा उसके सामने से जो मेड़ बना होता है, वहां पे क्या हो रहा है, फुल ग्राउंड लैम्प्स, लैम्प्स जो है लाउड ब्लीट, लाउड माने जोरों की, यहाँ पे ब्लीट माने मिमियाने की, भेड़ की आवाज जो है कहाँ पे, हिली बॉर्न में, पहाड़ी इलाकों में आ रही है। और वही क्या है उसका एक गीत है, किसका, शरद ऋतु का। हेज क्रिकेट्स, क्रिकेट्स का मतलब होता है झिंगूर, झिंगूर जो है से क्या हो रहे हैं, सिंग्स करते हैं, गाते हैं। And now with the treble soft the red breast, और रेड ब्रेस्ट माने रोबिन जो पक्षी, इंडियन पक्षी, whistles from a garden crop, और वो गार्डन से, बगीचों से क्या कर रहे हैं, लग रहा है कि सीटी बजा रहे हैं, उस तरीके से रोबिन जो है अपना आवाज निकाल रहे हैं। And gathering shallow twitter in the skies, और गैदरिंग, और सभी एक जगह इकट्ठा होकर इस तरीके से ट्विटरिंग कर रहे हैं, चहचहा रहे हैं आकाश में कि मानो चारों तरफ खुश एक क्या हो रहा है, तो एक मौन, एक दुखों का पहाड़ से घिरा हो। तो ये था एक लास्ट स्टेंजा आपके ओड टू ऑटम का। नहीं, आप बुक में से देख लेंगे, नीचे का दो लाइन नहीं दिख रहा है तो हेज क्रिकेट तो आपको दिख रहा होगा, लेकिन the red breast whistles from a garden crop and gathering shallow twitter in the skies, ये आप अपने बुक से देख लेंगे। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं फिर एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक टेक केयर, बी इंजॉय। जय हिंद, जय भारत। नीचे का दोनों लाइन है वो आपको दिख रहा होगा, तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा।